हेलो एवरिवान वेल्कम टू आर चेनल मैं गाउं से बापस आ गई हूं सुटके सखाली कर रही थी तो इसमें कुछ पूराने साडियां है जो मैं लेके आई हूं सोच आप लोगों के साथ सेर करूँ घर के बाहर कुछ काम चल रहा है तो बाहर का आबा जा रहा है तो अजय को आपके आपके अजय को अग्या लेकर यह तो इसमें मेरी साधियां है जो मैं गाउं से लेकर हैं यह पुलाने साधियां यह कटन साधियां है कि अक्रशमें ब्रचम ने यह देखने में इस तरह से इसको यह तो में गाउ में एक दिन पहन दिया था वह च्छा लग रहा था बहुत जलग गशा लग़्रा को ब्ला का लर रेक इसको अपके शूधर हैं कि बहुत समूथ हैं अ को स्वर्स्में हैं अंदर भी अलग का इस करह से इसकी डिजे एगी, इस करह से इसकी पले हो, यह इसकी पले हो, और यह इसकी बोडी है, इस करह से, प्रियर नी कॉपन साहिए, इस तरह से, कि अच्छा अच्छे बीजाइन हैं बहुत अच्छा ने पहुर से बस दिखा देगा हम पोड़ी आसारी बनादी की जाइन करें कि मेरी गाउं में था यह साधी के समय में इस असुराल के तरफ से आया था कि यह इस तरह से हैं कि मैं आपको खड़े हो कि दिखाते हूं कि यह इस तरह से है कि यह साधी के दिन मैंने इसको पहना था यह इस तरह से हैं उसटे हैं से कॉष्ट तीन चास ठाज़र में अधर हैं अब यह मुझे नहीं पता है क्या कोष्ट है कि इसका इस तरह से कॉण्य आपको और यह इसको उड़ी से बैटन बोलते हैं यह सारे पाटन हूँ और उर वो जो पहले दिखा है वो पार्टन सारीय जसल भी इस तरह से अपडि यह मेरा साधी के डिन मैंनेख पहना था मैध्यतर दो पर इस था है यह मुझे लेए पापा ऊच्छो mudar है विस Kimchi मेरे ऐसी शाधी में सगर essen अरूइवान दो कवह गर फैमठीत किम जैनी हमें इसादीत को अरुम्हां मुट्श डियाइन यह तो ब्लू लाग रहता है यह मरून और यह ग्रीव कि पल्लू इस तरह से हैं अब मैं यह सब दिल्ली लेकर आई हूँ सब को ड्राइब करूंगी सब गंदे पड़े हैं इसमें छोटे चोटे दाग बन गये हैं क्योंकि इतना साल से पड़े हैं कम से कम आठ आठ से दस साल हो गया है मुझे सब मैंने ऐसे ही आलमरी में पड़े थे मैं लेकर आई यह तीस ऐसंग भी ने मुझे दिया था मेरी बड़ी दी ने इसका पल्यों इसाल है तरह से नियकल के किन प्राइतोर कि अ करी कि इसलोशिए हैं इस तरह से नहीं आदि धातएற लैंगी स्माल यत्ति उसंद्ध के वह कंसे उसनमशिय म्हीं सोवनिन हुए पता यह रिग्र क कि अध्याद से यह पढ़ी था है यह सब से खास साड़ी है यह मेरे दिल की करीबे क्योंगे यह मेरी मामी की साड़ी है अर एक आखरी निशन टेन मेरी मामी की मेरे पास है जो बहुत दिन पहले उन्होंने मुझे दे धिया था यह बेटा में यह अग में पहन पाऊंगी क्योंकि मैं बिबार पढ़की अब तुम यह साड़ी ले लो तुम निसको पहने तुम रेया इतनी मॉमी से ये कुछ इस तरह से डीजाइन है ये हैंडलों है इसका बड़ी इस तरह से हैं ये मेरी माम का सड़ी है उनका आखिर निसान आखिर निसान है ये मैंने ओनलाइन मंगाया था मेरे भाई की साड़ी में ये ब्राउज इस तरह से हैं और ये साड़ी इसका पड़ी में ये नेट इसका पड़ी में प्लाइन है ज़्यादा कुछ खास नहीं है मैंने इसको मेरे भाई के सादी में इसको ऑनलाइन मंगाया था हो गया ये भी 6-7 साद ऐसे ही पड़े थे ही सादी सादी साद घ्राब हो रहे हैं तो मैं लेके आई ये सादी मेरे हज्मेंट ने मुझे गीप तो इस तरह से पड़ा है इस इसको और शोले ये इस तरह से ओड़ी और ये ओर इस उर्याज तरह से और इस यह सारी दीदी ने मुझे दिया था, यह इसके ब्लाउज पीस है, मैंना अभी तक उसको नसीवाया है ना अभी तक इसको पेड़ना है, वो यह से ही पढ़ है, यह कुछ इस तरह से है, और बीच में यह जॉइंट हो, यह नेट के लिट से जॉइंट किया है, लेस, एक लेस यह पेर दोलो जॉइंट हो यह जॉइंट हो यह बोली इस तरह से जुछ अल्लाग मुझे अच्छा है, जब से दीदी ने दिया है, इसे ही मैंने रख दिया था काओ में, क्योंकि हजबन यह आने नहीं देखे, उनको बेकार लगता है, जो पहनना नहीं है, क्यों इतना भर जाना आए, क्योंकि हम लोग इतना दूर से आते हैं, लोगें ज्यादा हो जाता है, जो प्रॉब्रम होती है, ट्रेयन में से पुछ से लेती है, अब इनने जीद करके लेके आई, क्यों साड़ियां खराब हो देए, इतने महंगे महंगे साड़ियां है, तो इनको सब को ड् 15-16 साल कुराना साड़ी, यह इस तरह से है, इसका पलू, इसका पलू इस तरह से है, ऑर जो इसका बोडी इस तरह से है, यह प्योर पटन का हैं और बहुत स्मूथ है, उस ही समय इन हम 15 सार ये मेरे साडियां जो में आप लोगों के साथ सेख करती वह आप लोगों को भी दिखाती हूं और कोई आपकी साडी नहीं है जो बहुत पुराना ना हो बस जो दो कटन साडी थे वह अभी भी पापा नहीं दिया है और मेरा साधी को 17 सल हो गया है तो साधी में कुछ साधी साधी का है कुछ साधी उसके थोड़े दिन बाद में लिया था तो ऐसे कोई साधी नहीं है कि जो अभी का हो तो चारे साड़ियां 4-5-7 पहले का ही है और अलमेरी में गाउं में ही पड़े थे यहां हजबन लाने नहीं देते क्योंकि पड़ा रहता है और लाने में भी मुश्किल होता है ट्रेन में और वैसे आने जाने में लोगे इस तो वैसे भी बहुत ज्यादा होता है तो यह साड क्यों इसको लेके घूमना है तो अभी में जित करके लेके आई मैं बोली यह सब देखो किस तरह से दाग बन गए है यह खराब हो रहे इतने अच्छे-च्छे साडिया है और आगे मुझे यह सब मेरी मेमोरी साधी की कुछ साधी की मेमोरी कुछ मम्मी की चीजे हैं तो यह बहुत मेरा दिल की करीब है तो इनको तो मैं लेके जाओंगी और मेरे जीवन भर इन साधीयों को में रखोंगी कोई सुनके मेरी बात है हस रहा होगा कि दीदी कैसे बोल रही है तो मुझे अच्छा लग रहा है कि और यह साधीयों को देखके बहुत खुसी मैसस भी होती ह मुझे अपनी पूराने चीजे को चीजे इससे होता है पूराना चीजे आप जितना भी देखो आपको नया ही लगता है तो वैसे यह इस तरह से हैं तो अभी मैं यह लेकर आई हूँ इसको चार-पांस दिन दुप में डालूंगी फिर ड्राय क्लिन करके इसको संभल के ज्यादा अच्छा लगा प्रीज जरूर बताना और आज के वीडियो में यहीं करती हूं आप खुस रहें सब को खुस रखिए बाए